लोकसभा चुनाव खत्म हुए एक महीना से ज़्यादा समय हो गए हैं और आज भी देश में EVM को लेकर के कई सारी बातें जनता के बीच में चल रही है और कई सारे खबरें सामने भी आई हैं। तो उसमें से कुछ ऐसी खबर को मैं आपके सामने रख रहा हूँ। पहली बात तो ये कि देश में जब चुनाव हुआ तो पहले चार चरणों के बीच तीन सौ तिहत्तर, थ्री सेवेंटी थ्री सीट्स ऐसे थे जहाँ पे EVM के अंदर जो वोट पड़े और जो काउंटिंग में निकला उसके बीच में डिफरेंस है। इसको लेकर के द क्विंट ने जब एक ऑफिशियल कंप्लेन इलेक्शन कमेटी को दिया तो इलेक्शन कमेटी ने कोई रिप्लाई नहीं किया, बल्कि उल्टा जो अपने वेबसाइट पे उन्होंने डेटा दे रखा था उस सारे डेटा को वहाँ से हटा दिया गया। सेकेंड पॉइंट, नेशनल हेराल्ड जो एक न्यूज़ पोर्टल है उसने एक डिटेल निकाला कि इस चुनाव में टोटल जो वोट हुए और जो टोटल वोट काउंट हुए उसके बीच में चौवन लाख पैंसठ हज़ार वोटों का डिफरेंस है, fifty four lakh sixty five thousand. इससे सौ लोकसभा सीट का जो रिजल्ट है वो चेंज हो सकता था, सौ लोकसभा सीट का परिणाम बदल सकता था। जो तीसरा फैक्ट है कि दिल्ली में एक आरटीआई एक्टिविस्ट मनोरंजन रॉय, उन्होंने आरटीआई किया इलेक्शन कमेटी को भी और EVM मैन्युफैक्चर करने वाली जो कंपनियां हैं बीईएल और ईसीआईएल, उन दोनों के पास आरटीआई किया कि 2014 से पहले 15 साल के भीतर आपको कितना, आपने कितना EVM मैन्युफैक्चर किया और इलेक्शन कमेटी को पूछा कि आपने कितना मैन्युफैक्चर्ड EVM रिसीव किया। उस बीच में ये जवाब सामने आया कि 20 लाख EVM आज भी मिसिंग है, जिसको बीईएल और ईसीआईएल ने बना करके सप्लाई तो किया लेकिन इलेक्शन कमेटी ने रिसीव नहीं किया। इसको लेकर के मनोरंजन राय एक पीआईएल दाखिल किए मुंबई हाई कोर्ट में, और मुंबई हाई कोर्ट में इलेक्शन कमेटी जाता है और वहाँ कहता है कि हमें नहीं पता कि 20 लाख EVM कहाँ है। चौथा फैक्ट, इलेक्शन के काउंटिंग 23 तारीख को जो काउंटिंग हो रही थी उससे पहले आप लोगों ने देखा होगा कि बहुत सारे EVM मशीन प्राइवेट कार में, बस में, ऐसे लोकल जगह पे घूम रहे हैं और कुछ जगह ऐसा ऐसा भी आया उत्तर प्रदेश में खास करके जहाँ पे स्ट्रांग रूम में EVM मशीन 48 घंटे बाद लाया गया वोटिंग के। तो इन सारे चीज़ों को लेकर के इलेक्शन कमेटी आज तक चुप है। उस समय जब लोग सवाल पूछ रहे थे तो इलेक्शन कमेटी ने बोला कि EVM को हैक नहीं किया जा सकता है। लोग पूछ रहे हैं कि EVM ऐसे बाहर पब्लिक में क्यों घूम रहा है, तो इलेक्शन कमेटी बोला EVM सुरक्षित है, लेकिन वो वीडियो फेक है ऐसा इलेक्शन कमेटी ने कभी नहीं कहा। तो ये सवाल भी बना हुआ है। पांचवा फैक्ट, जो इलेक्शन कमेटी है उसका अपना एक टीईसी होता है, टेक्निकल इवेल्युएशन कमेटी। तो टीईसी ने 1990 में और 2006 में अपने डॉक्यूमेंट में ये कहा कि इलेक्शन EVM का जो सॉफ्टवेयर है उसको वो अनरीडेबल होता है, बाहर से उसको आप पढ़ नहीं सकते हैं। तो जब आप पढ़ नहीं सकते हैं तो आप उसको बदल भी नहीं सकते हैं। लेकिन वही इलेक्शन कमेटी का टीईसी ने 2013 में अपने डॉक्यूमेंट में कहा कि कोई बाहर से सॉफ्टवेयर के यूज़ से आप उसको पढ़ सकते हैं। यानी इलेक्शन कमेटी का टेक्निकल इवेल्युएशन कमेटी खुद ये बात मानने लगा है कि ये जो सॉफ्टवेयर का डेवलपमेंट इतने दिनों में हुआ, कंप्यूटर और कंप्यूटर साइंस का जो बढ़ोतरी हुआ, उसमें आप उसके चिप को पढ़ सकते हैं। छठा पॉइंट, इलेक्शन कमेटी का जो बार बार दावा है कि EVM मशीन के अंदर जो सॉफ्टवेयर यूज़ होता है वो ओटीपी सिस्टम है, यानी वन टाइम प्रोग्रामिंग। आप एक बार उसका प्रोग्रामिंग करेंगे तो दोबारा से चेंज नहीं कर सकते हैं। ये भी गलत साबित हो चुका है। एक आरटीआई से ये पता चला कि जो बीईएल है, यानी भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड, जो EVM बनाती है, उन्होंने बताया कि जो आ, उनका जो सॉफ्टवेयर है वो नीदरलैंड की एक कंपनी, नीदरलैंड में स्थित एक अमेरिकी कंपनी एनएक्सपी से बन के आ रही है। और वो जो एनएक्सपी कंपनी है नीदरलैंड में, उसने अपने वेबसाइट पे ही लिखा हुआ है कि वो जो चिप बनाते हैं वो ओटीपी नहीं है, यानी वन टाइम प्रोग्रामिंग नहीं है। तो जो मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है वो खुद करे कि वन टाइम प्रोग्रामिंग नहीं है, और भारत का इलेक्शन कमेटी कह रहा है कि वन टाइम प्रोग्रामिंग है। तो ये तो जनता को शुरुआत से ही झूठ बोला जा रहा है इसका मतलब कि। सातवां पॉइंट, 2017 में उत्तराखंड में जो चुनाव हुआ, विधानसभा चुनाव, उसमें विकास नगर सीट से एक बीजेपी कांग्रेस के जो कैंडिडेट थे उनको चुनाव से पहले ही किसी ने सोशल मीडिया पे पोस्ट डाल दिया कि आपको इतना वोट मिलेगा, और उनको उतना ही वोट मिला। इसके अलावा उस चुनाव में अलग अलग बूथों पे ये शिकायत आई जहाँ पे वोटिंग के समय जो EVM नंबर था और काउंटिंग के समय जो EVM नंबर था वो दोनों अलग अलग था। इन सारे चीज़ों को लेकर के जब कांग्रेस के वो जो विपक्ष के नेता थे वो लोग जब हाई कोर्ट में केस करने गए और हाई कोर्ट में केस फाइल हुआ और उसके बाद पांच केस और फाइल हुआ उत्तराखंड के हाई कोर्ट में इसी उसी चुनाव में, लेकिन उस पूरे मामले पे अब तक कोई सुनवाई नहीं हुई है, कोई उस पर जजमेंट नहीं आया अभी तक। आठवां फैक्ट, एक अफ्रीकी देश है बोत्सवाना। बोत्सवाना में वहाँ के जो सत्तारूढ़ पार्टी है, जो वहाँ का सरकार में पार्टी है, उसने एक कानून पास करवाया कि भारत से जो EVM वो मंगाएंगे और अपने यहाँ चुनाव करवाएंगे भारत के EVM से। इसके बाद वहाँ की विपक्षी पार्टी पार्टी कोर्ट में चली गई और कोर्ट के आदेश के बाद वहाँ का इलेक्शन कमेटी, बोत्सवाना के इलेक्शन कमेटी ने एक डेलीगेशन इंडिया के इलेक्शन कमेटी के पास भेजा और इनसे ये रिक्वेस्ट किया कि आप अपना एक एक्सपर्ट टीम भेजिए और बोत्सवाना के कोर्ट में आकर के वो साबित कर देंगे कि EVM जो है वो हैक नहीं हो सकता है। लेकिन अनफॉर्चुनेटली चार बार उनके रिक्वेस्ट करने के बाद भी भारत से कोई भी कमेटी इस तरह का नहीं गया वहाँ पे कोर्ट में साबित करने कि EVM हैक नहीं हो सकता है। जब अगर आप भारत के इलेक्शन कमेटी को अपने EVM पे इतना कॉन्फिडेंस है कि उसको हैक नहीं कर सकते हैं तो उनको जाकर के साबित करना चाहिए था, क्योंकि आप अपना सामान वहाँ सप्लाई कर रहे हैं, लेकिन ये नहीं हुआ। इसके अलावा इलेक्शन कमेटी ने चुनाव से पहले अपने वेबसाइट पे कहा कि जो EVM होंगे उसके ऊपर जीपीएस लगा होगा और उसका जो जो भी ट्रांसपोर्टेशन होगा, कहाँ कहाँ EVM जा रहा है, इसका पूरा डिटेल जानकारी इलेक्शन कमेटी को होगा। वो इलेक्शन कमेटी का अपना ये कह रहा है, डॉक्यूमेंट कह रहा है, आज भी उसको देख सकते हैं। लेकिन चुनाव के बाद जब आरटीआई करके उनसे पूछा गया कि आप बताइए कि EVM के जो ट्रांसपोर्टेशन के जीपीएस का डिटेल है वो है आपके पास, तो उन्होंने कहा कि नहीं है हमारे पास, वो नहीं दिया किसी को क्योंकि उसके पास था ही नहीं। नौवां फैक्ट ये है कि इलेक्शन कमेटी ने ये कहा कि बीप की आवाज़ जब आप वोटिंग करने जाएँगे तो बीप की आवाज़ आएगी और उसके बाद वीवीपैट पे सात सेकंड तक वो चुनाव चिन्ह दिखाई देगा जहाँ पे आप वोट करने जा रहे हैं। बहुत सारे वीडियो ऐसे सामने आए जहाँ पे बीप की आवाज़ के बाद जब वीवीपैट सामने दिखाई दे रहा है तो सिर्फ तीन सेकंड दिखाई दे रहा है, सात सेकंड दिखाई नहीं, नहीं दे रहा है। इसके अलावा एक और जो सबसे चौंकाने वाला फैक्ट है वो है कि जो इलेक्शन कमेटी कह रही है कि इस चुनाव में उन्होंने सत्रह लाख EVM यूज़ किया। सत्रह लाख EVM जब यूज़ हो रहा है तो EVM का बीच में सर्विसिंग होता है। जब फाइनल स्क्रूटनी होती है, कैंडिडेट का जब फाइनल स्क्रूटनी हुआ तो उसके बाद EVM मशीन में कैंडिडेट का नाम, सीरियल नंबर, इलेक्शन का सिंबल जो है, ये सब फिट करना होता है। तो इसको फिट करने का जो समय है, पहले चरण का और अंतिम चरण के बीच का जो समय देखेंगे आप तो बयालीस दिन का समय मिलता है इलेक्शन कमेटी को जब आप सत्रह लाख EVM को फिट करना है वहाँ पे। और इसके लिए प्रतिदिन इकतालीस हज़ार से ज़्यादा EVM हर दिन उनको चाहिए, हाँ, EVM फिट करना पड़ेगा हर दिन। तो लेकिन इलेक्शन कमेटी के पास तो ऐसा कोई फोर्स नहीं है, इंजीनियर नहीं है इस तरह का कैपेबल, ना उनके पास स्पेशल सॉफ्टवेयर वाला कंप्यूटर है, कोई लैपटॉप है। बीईएल के पास भी नहीं है, जो भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है और जो ईसीआईएल है, electronics corporation of India limited, इनके पास भी नहीं है। तो सवाल ये उठता है कि इतने बड़े पैमाने पर कौन कंपनी को आपने हायर किया जिसका इंजीनियर आप यूज़ किए, और अगर आपने कंपनी को हायर किया तो वो हायर करने का प्रोसेस क्या था, वो तो जनता को नहीं पता है। इस बात की क्या गारंटी है कि जो लोग अपना इंजीनियर सप्लाई किए होंगे, जो प्राइवेट कंपनी अपना इंजीनियर सप्लाई की होगी, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी से इन्फ्लुएंस नहीं है? इस बात का क्या गारंटी है? ये ग्यारह ऐसे सवाल हैं जो हम इलेक्शन कमेटी से पूछना चाहते हैं, और इसलिए हमें लगता है कि EVM इस चुनाव में एक महत्वपूर्ण फैक्टर है। वो बाकी फैक्टर की तरह कॉमा के बाद एक फैक्टर नहीं है, क्योंकि विपक्षी दल अगर अपनी कमियों और कमजोरियों को ठीक भी कर लेते हैं और EVM अगर एक मुद्दा बना रह जाता है, तब आप समझिए कि हो सकता है कि फिर से कोई इंपॉर्टेंट चुनाव हो और आप हार जाएं। इस चुनाव में क्या हो रहा है, बीजेपी जहां पे ट्रेंगल, ट्रेंगुलर चुनाव जहां पे था, बीजेपी हर जगह पे 50 परसेंट, फिफ्टी फाइव परसेंट, यहाँ तक कि 60 परसेंट तक वोट ला रही है। तो और चुनाव के, के समय ऐसा कोई माहौल किसी को दिखा नहीं। अगर जनता के एक परसेंट हिस्से को भी इस बात पे कॉन्फिडेंस नहीं है, वो डर रहा है कि हमने जिसको वोट दिया वो वोट उस पार्टी को नहीं गया होगा, अगर जनता में ये कन्फ्यूज़न है तो आप समझिए कि लोकतंत्र के लिए बेहद खतरनाक समय है। इसलिए हमारी मांग है, इसलिए विपक्ष को भी चाहिए कि सब लोग एकजुट होकर के EVM के खिलाफ आंदोलन चलाए। EVM को लेकर के सुप्रीम कोर्ट और इलेक्शन कमेटी के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि वहाँ ऑलरेडी बीजेपी ने अपना मैनेजमेंट फैला रखा है। तो इलेक्शन EVM के सवाल पे जनता के बीच में एक बड़ा आंदोलन खड़ा करने, खड़ा कर, खड़ा करने की ज़रूरत है। साथ ही साथ अगर विपक्षी दल ये कहे कि EVM के साथ अगर चुनाव होता है तो हम चुनाव बायकॉट करेंगे, तो बीजेपी अकेले चुनाव लड़े और अकेले जीते, ये स्थिति में देश को ले जाना होगा, तब जाकर के इस बड़े संकट से कोई समाधान निकल सकता है।